नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। इस वीडियो में जो हम लोग बात कर रहे हैं psycho का जो पेपर होने वाला है, जिसमें आपके पांच टोटल टेस्ट होने वाले, जिसमें से एक टेस्ट जो है आपका डेप्थ परसेप्शन टेस्ट टेस्ट होने वाला, जिसके दो सब टॉपिक हैं। एक तो आपका brick test होता है और एक जो होता है आपका हिडन क्यूब के बारे आपसे पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग ब्रिक्स के ऊपर बात करेंगे। टोटल पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको पाँच मिनट का टाइम दिया जाएगा और आप यहाँ पे कम से कम फोर्टी से फोर्टी फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करके आने हैं और आप इजीली अटेम्प्ट भी कर लोगे। और बहुत लोग फोर्टी फाइव, फोर्टी सेवन अटेम्प्ट भी कर रहे होंगे जिनका कंसेप्ट क्लियर है। तो मैं पूरा आपको टोटल एक एक चीज़ आपको डिटेल डिस्कशन करूंगा और जिनको सारी चीज़ें पता है तो उनको थोड़ी बोरिंग भी लग सकती है भाई। तो मैं एक एक चीज़ आपको बताऊँगा आज। और आपको पता ही टोटल पचास क्वेश्चन है, दस फिगर आएंगे, हर एक फिगर से पाँच पाँच क्वेश्चन, तो वो सारी बातें नहीं, हम लोग कंसेप्ट के ऊपर आते हैं किस तरह से हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना। देखिए ये जो है आपकी ईंट है, अब यहाँ पे आपको इस तरह का फिगर आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा और आपसे पूछा जाएगा, इस एक फिगर से पाँच क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। जैसे कि आपसे पूछ लिया जाएगा ए वाली जो ईंट है कितने ईंट को टच कर रही है, आपको बताना, चार ईंट से टच कर रही है या पाँच ईंट से टच कर रही है, छः ईंट से टच कर रही है, सात ईंट से टच कर रही है, तो ये आपको जवाब देना होता है। ठीक है भाई, अब बात करते हैं हम लोग ईंट के ऊपर। देखिए ईंट को जो जो टच कर रहा होता है, जो सरफेस, ये जो होता है आपका ईंट का सरफेस वाला पार्ट हो गया। टोटल ईंट में छः सरफेस होते हैं, ये ऊपर वाला एक, नीचे वाला दो, इस साइड तीन और इस साइड जो हो गया चार, ये फ्रंट जो हो गया पाँच, और इसके जो बैक वाली जो सरफेस हो गई, ये वाली जो सरफेस दिख रही होगी बैक में, वो हो गई छः। टोटल छः सरफेस होती है। ठीक है, अब इस छः में से कोई भी सरफेस को जो जो ईंट टच कर रही होगी आप उसे काउंट करोगे। मतलब क्या, आराम से थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, समझ में आएगी सारी चीज़ें। इस सरफेस को जो मैंने अभी आपको सरफेस बताया, छः सरफेस, इस छर ये सरफेस पहला, नीचे वाला दूसरा, ये वाला सरफेस तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा और पीछे वाली छठा। इस सरफेस पर अगर कोई ईंट रखा हुआ है आपका, ठीक है, ये सरफेस पर अगर कोई आपका ईंट रखा हुआ है तो आप क्या करोगे, इसे काउंट करोगे। यानी कि इसके सरफेस को जो नीचे वाले जो रेड ईंट आप देख रहे होंगे उसका जो ये सरफेस था, देखिए ये जो ऊपर एक ईंट मैंने बनाया इसका नाम मैंने सी दे दिया है और नीचे वाला जो रेड वाला उसे ए, तो उसके जो सी वाली ईंट जो है वो ए वाली ईंट के नीचे वाले देखिए सरफेस को टच कर रहे हैं। तो आप काउंट करोगे, आपसे पूछा जाएगा कि ए वाली ईंट को कितने ईंट टच कर रही है, तो एक ईंट टच कर रही है उसके, जैसे क्योंकि उसके सरफेस को वो टच कर रही है इसलिए आपने उसे काउंट किया है। लेकिन अगर इस ईंट को, ये जो ए ईंट जिसका मैंने नाम दिया है, इसके कॉर्नर को कोई टच कर रहा होगा कोई ईंट, तो आप उसे काउंट नहीं करोगे, क्योंकि हम लोग कॉर्नर से जब दो ईंट कॉर्नर को दो ईंट है रखी हुई है और इस तरह से एक ईंट ये हो गया और ये एक ईंट बी है, इस तरह से अगर कॉर्नर से बना हुआ, जैसे आप घर में जब देखोगे चार चारों तरफ की कॉर्नर, तो कॉर्नर कॉर्नर जो टच हुआ होता है, ठीक है, जो कॉलम खड़ी होती है, कॉलम में जब कॉर्नर टच करी तो वो ईंट हमें काउंट नहीं करना होता, क्योंकि वो सरफेस को टच नहीं कर रहा होता। तो सरफेस आप समझ गए होंगे, ये आपका सरफेस, सबसे पहला चीज़ को ये सरफेस को अगर छू रहे होगी कोई ईंट तो आप उसे काउंट करोगे। ठीक है, जैसे देखो ये सरफेस को छू रहा है यहाँ पे, जैसे यहाँ पे इतने सारे जो ईंट बने हुए हैं, देखिए ये सरफेस को पूरी छू रही है, इसकी कम से कम एट्टी परसेंट भाग को टच कर रहा है, सेवेंटी फाइव परसेंट भाग को टच कर रहा हो, या फिफ्टी परसेंट भाग को टच कर रहा हो, फोर्टी परसेंट या ट्वेंटी फाइव परसेंट टच कर रहा होगा तो आप उसे काउंट करेंगे। लेकिन कॉर्नर को केवल टच करेगा तो आप उसे काउंट नहीं करेंगे। ये वाला जो भाग देख रहे होंगे ये आपका कॉर्नर हो गया, एज जिसे हम कहते हैं, ठीक है, किनारा। अब बात करते हैं, जैसे यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन है, ठीक, क्वेश्चन आपको एक चीज़ और मैं अभी बताऊँ कुछ कि देखिए सबसे पहले आपको कैसे आपको समझना सारी चीज़ें। देखिए जितने भी ईंट आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे, ये जो फिगर में आप जितने भी ईंट देखोगे सारे ईंट की जो साइज होगी सेम समान होती है। पहला चीज़ एक ये आपको दिमाग में रखना है, जितना भी ईंट आपको मिलेगी सारे ईंट का जो साइज, जिसकी लंबाई, ठीक है, ये जो होगी इसकी लंबाई, इसकी जो चौड़ाई हो गई, इसकी जो ये जो चौड़ाई होगा और इसकी जो मोटाई हो गई, ठीक है, वो सारे ईंट की क्या होगी, समान होगी। मतलब ये जो आप ईंट देख रहे हो, इसकी जो लंबाई आप जो देख रहे हो, इसकी जो लंबाई जो देख रहे हो, इसकी जो चौड़ाई जो देख रहे हो और इसकी जो मोटाई जो देख रहे हो, जो है वो सारे ईंट, जितने भी ईंट आपको गिवन रहेंगे एक सीक्वेंस वाइज जो आपको ग्रुप में रहेंगे, वो सारे ईंट की लंबाई, चौड़ाई और मोटाई समान रहेगी। क्योंकि आपको इसके अकॉर्डिंग ये समझना होगा, जैसे कि ये आप ईंट देखो एफ, एफ वाली जब ईंट आप देख रहे होंगे तो इसका मतलब आपको यहाँ क्या समझ में आ रहा है कि ये जो ईंट रखी हुई है ये इतनी लंबी है ये ईंट, और इसकी ये जो है चौड़ाई, इट मीन्स ये ईंट इस तरह से रखी हुई है यहाँ पे, ठीक है। बस आप देखना, मैं एफ ईंट को अभी आपको दिखाना चाह रहा हूँ, अभी मैं आपको और भी अच्छे डिटेल से समझाऊंगा। उसी प्रकार आपको डेप्थ परसेप्शन करना है, मतलब प्रत्यक्षीकरण, आपको उतनी गहराई से सोचनी है कि जो ईंट जो रखी हुई सी वाली ईंट वो भी इसी से टच है, इतनी ही लंबाई इसकी हुई होगी और इस तरह से वो भी रखी हुई है नीचे, और उसके ऊपर इस तरह से सारी ईंटें सजी हुई है। तो आपको यहाँ से अगर जैसे कोई पूछ लिया जाए कि डी वाली ईंट को कितने ईंट टच कर रही है नीचे से केवल, अगर मैंने अभी आपको पूछा नीचे से कितने ईंट टच कर रही हो, तो डी वाली जो ये ईंट है उसको नीचे से एफ वाली भी टच कर रही है और सी वाली भी टच कर रही है। जैसे यहाँ पे अभी आप देख रहे होंगे दो ईंट मैंने अभी आपको दिखाई, इसलिए दो इसका आंसर होगा। अगर आपसे कोई पूछता है नीचे से कितनी ईंट टच कर रही है तो ठीक है, अभी आराम से हम लोग पूरे सारे डिटेल में चीज़ों को समझेंगे। नेक्स्ट हो गया सरफेस को टच करना, कॉर्नर को हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे, शेप और साइज क्या होगा, बिल्कुल ही समान होगा, ठीक है। अब सबसे पहले और एक चीज़ ये कि अब हम लोग जो जैसे हमें से क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, जो एग्जैक्ट क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये जो आपको ए वाली ईंट जो दिख रही है, इस ए वाली ईंट को कितने ईंट उसे क्या कर रही है, स्पर्श कर रही है या उसे टच कर रही है। तो इसे बनाने से पहले सबसे पहले हमें ये देखना है कि इस ए वाली ईंट को जो है कितने तरफ से ईंट उसे घेर करके रखी हुई है। मतलब कि जैसे इसको देख रहे होंगे ऊपर से भी एक ईंट टच कर रही है, इसके लेफ्ट साइड से भी इसको एक टच कर रही है, इसके राइट साइड से भी टच कर रही है और इसके नीचे से भी टच कर रही होगी। लेकिन आपसे अगर यही पूछ ले कि ई वाली जो ईंट रखी हुई है उसको कितने ईंट स्पर्श कर रही है। तो सबसे पहले आप देखो कि इस कितने तरफ से घिरी हुई है ईंटों से। ऊपर में देखो क्या इसके ईंट है, नहीं है, तो कुछ मतलब ही नहीं लेना, आपको ऊपर के बारे में सोचना ही है। आपको राइट साइड से देखना क्या इसको कोई टच कर रही है, नहीं टच कर रही है, बस आपको देखना ये साइड, इसके बैक साइड से क्या कोई टच कर रही है, नहीं करनी, तो उसके बारे में सोचना नहीं है। अब बस आप ई वाली ई जो ये ईंट रखी हुई है इसके बारे में आपको सोचना क्या है। एक तो इसको क्या कौन किस तरफ से नीचे से एक टच कर रही है ईंट, और एक साइड जो है आपकी लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड और नीचे, बस दो तरफ से आपको सोचना है। और दो तरफ से कितने ईंट टच कर रही है वो आपको बस एग्जामिनेशन में निकाल के आपको टिक करके आ जाना है, ठीक है ना। अब देखिए यही चीज़ आपको सबसे पहले समझना है कि कौन से ईंट को कितने तरफ से ईंट घेरी हुई है। ये धीरे धीरे आपको जो है समझ में आएगी, और एक बार समझ में आ गई ना तो आप जो है तुरंत आपकी स्पीड ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी, क्योंकि आप फिगर को देखते ही, जैसे कि अभी मैं अगर एग्जामिनेशन में मैं बैठता हूँ, अगर मुझे बनाना है, मुझसे क्वेश्चन पूछा गया ए ईंट को कितनी ईंट स्पर्श कर रही है, तो मैं बस देखा ऊपर में एक ईंट है, इस साइड दो एक ईंट है, इस साइड देखा मैंने दो ईंट है, नीचे देखा मैंने एक ईंट और दो ईंट, तो कितना हो गया एक दो तीन चार पाँच छः, एक का आंसर हो जाएगा छः। इस तरह से आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो लेकिन आपको समझना होगा पहले कि किस ए जो ईंट है उसको कितने तरफ से, चारों तरफ से ईंट को घेर रखा है। तो सिंपल सा देखिए, जब आप देख रहे होंगे ए, ये जो ए वाली ईंट आप जब देख रहे होगे, ठीक है, ये जब मैंने आपसे पूछा ए वाली जो ईंट रखी हुई है उसको कितने, वो ईंट को कितने ईंट स्पर्श कर रही है, या फिर ए ईंट जो है कितने ईंट को स्पर्श कर रही है। तो ऊपर सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कितने ईंट इसे स्पर्श कर रही है, ठीक है। ऊपर नहीं, पहले सबसे पहले हम लोग नीचे देखते हैं। नीचे की अगर हम लोग बात कर लें तो नीचे जब हम लोग देख रहे हैं ये जो है आपका ए, ये ईंट है, ये इसी तरह से यहाँ इसकी लंबाई इतनी होगी, ठीक है, ये इस तरह से रखी हुई होगी ईंट, ये ईंट रखी होगी ए, और ये जो रखी हुई है ये ईंट जो देखिए, ये जो रखी हुई है ये एक ईंट आपको दिख रही होगी एफ, और एक जो आपके नीचे जो दिख रही है सी वाली ईंट। तो आप जब देखोगे ए वाली जो ईंट नीचे से कितने ईंट को टच कर रही है, दो ईंट को टच कर रही है, एफ और सी को टच कर रही है। अब इसे और अच्छे से डिटेल में आपको समझ में आएगा यहाँ पे चीज़ देखिए, ए वाली जो मैंने ईंट आपको जो दिखाया यहाँ पे एफ और सी नीचे दो ईंट रखा हुआ है, ये ए नीचे कितना ईंट को टच कर रही है, देखिए जो ए का जो सरफेस है, ये वाला जो सरफेस है, और एफ और ये जो सी है, जो सरफेस कौन सा टच कर रहा है, एफ का ये वाला सरफेस को टच कर रहा है ए ईंट, और सी का ये वाला सरफेस को टच कर रहा है ये ए ईंट। तो इस तरह से नीचे से कितना टच किया जा रहा है ए को, तो दो ईंट टच कर रही है, ठीक है। एक चीज़ ये क्लियर। तो आप किस तरह से देखो यहाँ पे सिंपल से, तो आप इतना डिटेल आपको एग्जामिनेशन में तो करना नहीं है, बस ए ईंट आपने देख लिया, ए ईंट के नीचे आप देखोगे कितने ईंट, ए यहाँ ईंट आप देख देखा नीचे कितना ईंट है, एक एक ये ईंट हो गया नीचे, क्योंकि ये जो है नीचे बिल्कुल यहाँ तक फैली हुई होगी, नीचे इस तरह से वर्टिकल जो ईंट रखी हुई है किसके ऊपर, सी ईंट के ऊपर रखी हुई है और एफ ईंट के ऊपर, तो नीचे से दो ईंट हो गया। अब अगर हम बात करते हैं राइट साइड से इसे कितने ईंट टच कर रही है, तो आप जब देखोगे राइट साइड से इसे कितना टच कर रहा है, एक तो ये ईंट हो गया आपका, बी वाली हो गई, और एक ये वाली ईंट, यानी कि ये पूरी डी, डी जो है ये, ये डी इस तरह से रखी हुई है, यानी कि बी और डी। तो राइट साइड से इसे कितनी टच कर रही है, दो ईंट, ठीक है। जैसे कि आप देखोगे राइट साइड से, जब मैं यहाँ दिखा, दि-, जब आप देखोगे राइट साइड से, ये जो आपका ए वाली ईंट हो गई, राइट साइड से अब जब देखो एक तो ये बी वाला टच कर रहा है, इसका सरफेस देखिए ये वाला सरफेस टच हो रहा है, ठीक है, ये वाला सरफेस टच हो रहा है, और डी जो आपको टच कर रहा है ये नीचे वाला सरफेस को टच कर रहा है, ठीक है। तो राइट साइड से कितना, दो ईंट आपका टच हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं ऊपर से कितने ईंट इसे टच कर रही है। अगर हम इसे देखते हैं ऊपर से तो केवल एक ईंट जो है आई उसे केवल टच कर रही है। तो जब आप देखोगे टॉप वाली फिगर, तो यहाँ पे मैंने टॉप वाली फिगर बनाया है कि सिंपल सा देखो ए को जो है टच कर रहा है केवल आई इस तरह से। और अगर लेफ्ट साइड से अगर हम बात कर ले तो लेफ्ट साइड से भी केवल एक ईंट टच कर रहा है, वो कौन सा ये ईंट है, जी वाली ईंट है, ठीक है। ये जो जी वाली ईंट है, जैसे यहाँ फिगर जब आप देखोगे तो समझ में आएगा ए वाली जो ईंट है ये जो इस साइड है टच कर रही है जी। तो टोटल अगर हम अब काउंट करते हैं ए को तो कितने ईंट इसे छू रही है, तो नीचे से दो ईंट हो गई, राइट साइड से ये दो ईंट हो गई, तो कितना हो गया दो तीन चार, ये साइड हो गया पाँच और ऊपर जो हो गया छः, तो ए का जो आंसर होगा आपका छः आंसर होगा, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग बी ईंट के बारे। देखिए बी ईंट को कितने ईंट टच कर रही है, तो सिंपल सा हमने देखा ये बी ईंट आपका यहाँ पे आप देख रहे होगे बी, बी का हम लोग किस पहले क्या देखना है कि कितने तरफ से बी वाली जो ईंट है घिरी हुई है। तो सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं नीचे से घिरी हुई है, नीचे से कितनी ईंट इसे टच कर रही है, तो एक ईंट है जो डी वाली ईंट है, ठीक है। ये देखिए डी वाली ईंट जो आपकी इस तरह से रखी हुई है, ये पूरी इस तरह से लंबी है, तो डी वाली ईंट इसे टच करिए नीचे से। ऊपर से कितना ईंट टच कर रहा है, एक ई वाला टच कर रहा है और एक एच वाला टच कर रहा है, तो कितना हो गया, एक नीचे से एक हो गया, ऊपर से कितना हो गया दो हो गया। और इसके अगर हम बात करते हैं अब लेफ्ट साइड की, लेफ्ट साइड से जब आप देखोगे तो ये ए वाला जो ईंट है इसे टच कर रहा है, ये वाला सरफेस इसे टच कर रहा है, क्योंकि ए वाला इस तरह से गया है, तो ये जो ईंट ए बी वाली है इसकी ये वाली जो सरफेस टच कर रही होगी, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया, बी को कितना ईंट टच कर रहा है आपका चार ईंट, नीचे से एक, लेफ्ट साइड से एक, ऊपर से दो। उसी तरह अब हम बात करते हैं सी वाली ईंट को कितनी ईंट टच कर रही है, तो नीचे आप देख रहे होंगे सी वाले ईंट को आपको समझना है तो एफ वाली ईंट को देखो, वो बिल्कुल सेम सिमिलर है जैसे कि एफ ईंट रखी हुई उसी तरह से सी ईंट रखी हुई है। तो सी के हम लोग सबसे पहले देखते हैं क्या कि बगल में, ठीक है, नीचे तो उसकी कोई ईंट नहीं है, इसके बगल में यानी कि इसके लेफ्ट साइड में कितनी ईंट टच कर रही है, तो केवल एक ईंट टच कर रही है भाई, ठीक है, एक ईंट आपका टच कर रही है। अब हम इसके ऊपर जाते हैं, इसके ऊपर जैसे ही जाएंगे तो सी के ऊपर आप देख रहे हो एक डी ईंट रखी हुई है। अब ये सी ईंट जो है पूरी यहाँ तक ऐसे आपकी रखी हुई है नीचे, ठीक है, और ये जो है आपका एफ वाली ईंट रखा हुआ है। तो इसके देखिए आप जैसे देखोगे नीचे से एक ईंट टच कर रहा था और ऊपर से एक डी ईंट टच कर रही है, और ये जो ए ईंट भी देखिए आप इसको टच कर रहा है या नहीं, नीचे से ऊपर से एक ये ईंट टच कर रहा है और एक ईंट जी भी टच कर रही है। इट मीन्स एक दो तीन ऊपर से टच कर रही है, मानी टोटल कितना टच कर रहा हो बी सी को ऊपर से, तो टोटल चार ईंट टच कर रही है। देखिए सी का जो है परसेप्शन आपको लेना है एफ की तरह लो कि एफ की तरह, तो एफ को देख रहे होंगे कैसे टच किया जा रहा है, डी वाली ईंट भी टच कर रहा है, ए वाला ईंट भी टच कर रहा है, जी वाला भी टच कर रहा है। उसी प्रकार ये तीनों ईंट सी को भी तो टच कर रहा होगा। आपको यहाँ पे डेप्थ परसेप्शन मतलब कि डीपली वहाँ जा करके आपको फिगर को एनालाइज विजुअलाइज करना होगा।
अब बात करते हैं हम डी वाली ईट को कितनी ईट टच कर रही है। तो उसी तरह डी नीचे से सबसे पहले देखेंगे तो ये दो ईट टच कर रही है, एफ और सी टच कर रही है, ठीक है। ऊपर अब हम देखते हैं तो ये केवल बी वाली ईट टच कर रही है और इस साइड अगर लेफ्ट में बात करें तो ये ए वाली नहीं, यानी कि दो तीन ये चार, ये चार ईट इसे टच कर रहा है। अब हम बात करते हैं ई वाली ईट की, ठीक है। ए वा, ई वाली जो ईट है इसे अगर हम बात करते हैं ऊपर से कितना ईट टच कर रहा है तो ऊपर में कोई भी ईट नहीं है। इस साइड कितनी ईट टच करी है, एक भी ईट नहीं है। अब हम देखते हैं नीचे से कितनी ईट टच करी है तो ये ई वाली ईट को ये वाला जो बी वाली जो ईट है इसे टच करी है, एक ईट नीचे से टच करी है और एक साइड जो है लेफ्ट साइड, यानी ई की जो कितनी ईट टच कर रही है तो दो, ई का आंसर कितना हो जाएगा दो। देखिए आपको थोड़ा सा टाइम लगा होगा, बोरिंग टाइप का लगा होगा, लेकिन अभी मैं आपको दिखाता हूँ कितना जल्दी आप एग्जामिनेशन में सॉल्व कर दोगे। अगर ये चीज़ जो मैंने आपको बताया है कि चीज़ों को अगर दिमाग में बैठा ली हो, देखिए एग्जैक्ट क्वेश्चन आपका आया हुआ है प्रीवियस ईयर में ये, और अगर आप समझ गए हो कि किस तरह से आपको ए ईट के बारे में पूछा जाए तो आपको देखना है कि उसको किस साइड से कितने तरफ से इसे घेरा गया है, ऊपर से नीचे से दाएँ बाएँ कितने तरफ से घेरे हुए। तो देखिए अगर एग्जामिनेशन में अगर बात की जाएगी तो किस तरह से हम इसे क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। पहले देखिए ए एट देखेंगे, ऊपर से एक नीचे से दो ए, तो यानी ए को टच कर रही है तीन। बी को मैं बात करूंगा नीचे से एक, इधर से दो और ऊपर से तीन है, तो बी का भी आंसर तीन हो जाएगा। ई की अगर मैं बात करूं तो इस साइड से एक दो, इस साइड से तीन, ई का मैं बात कर रहा हूँ, सी नहीं, एक दो तीन चार, ये ऊपर वाली पाँच, तो ई का आंसर हो जाएगा पाँच। अगर हम बात करते हैं सी, तो सी को किस तर, कितने तरफ से टच किया जा रहा है, एक साइड से ये टच कर रही है, एक ऊपर, और सी का हो गया आपका दो। डी की अगर हम बात कर ले तो डी को नीचे से टच किया जा रहा है, एक ये, एक ऊपर वाला दो और एक ये हो गया तीन, ई, तो डी का भी आंसर हो जाएगा आपका तीन। तो बस इतना जल्दी आप क्वेश्चन को निकाल लोगे। तो एक को एक फिगर, एक क्वेश्चन मतलब एक जो सिक्स फिगर दिया हुआ रहेगा जिसमें से पांच क्वेश्चन, उसको बनाने में हार्डली आपको तीस सेकंड से चालीस सेकंड लगेंगे, मतलब टोटल आप चालीस प्लस फोर्टी फाइव के आसपास आप पहुंच जाओगे जो मैंने जो मैंने आपको तरीका बताया है। तो देखिए अब इसको हम समझते हैं, ए ईट को मैंने देखा तो कैसे आपको समझना है एग्जामिनेशन में जल्दी करना। ए ईट को देखोगे ऊपर से कितना, ये एक ईट एट टच कर रहा है, एक नीचे वाली टच कर रहा है, एक ये वाली टच कर रहा है, यानी ए का आंसर हो गया तीन। भाई ऊपर से केवल एक ईट ये ही टच कर रहा है, इस साइड से केवल ये ईट वाली टच कर रही है, ये ईट जो उसको मैंने आई नाम दे दिया मान लेते हैं, आई वाली, और नीचे से ये टच करी तो ए का आंसर हो जाएगा तीन। बी का अगर हम बात कर लें तो ऊपर से कौन सा टच कर रहा है, एक ये वाली टच कर रही है और नीचे से एक ये वाली और एक ये वाली टच कर रही है, ठीक है। उसी तरह अगर सी की अगर हम लोग बात करें तो ऊपर से एक ये टच कर रहा है और इस साइड से केवल एक ये टच कर रहा है, तो दो ईट हो गया। डी की अगर हम लोग बात कर ले तो ऊपर से डी को कितना ईट, देखिए डी जो ये ईट है तो ऊपर से एक टच कर रहा है भाई, नीचे से एक ये वाली सी वाली टच कर रही है और एक इधर से जो है एक ई वाली टच कर रही है। अब ई की अगर हम लोग बात कर ले तो नीचे से ई को केवल ये टच कर रहा है। अब ये सी वाली ईट को हम नहीं ले रहे हैं क्योंकि आप बोलोगे ई वाली ईट को ये कॉर्नर को टच कर रहा है, इसलिए कॉर्नर वाली ईट को हमें नहीं लेना है, ठीक है। कौन उसके सरफेस को देखिए, सरफेस को टच करना जब तक ये देखिए इसका ई वाली जो ईट इस तरह से बनी हुई है, इसकी ये जो सरफेस है, देखिए ये सरफेस को ये वाली ईंट जो है इसको टच कर रही है, लेकिन ये जो सी वाली इसके केवल कॉर्नर को टच कर रहा है, इसलिए हम इस कॉर्नर को जो टच जो टच करेगा उसे हम नहीं लेंगे। तो ई वाली की अगर हम लोग बात कर लें तो नीचे से केवल एक ईंट है, इस साइड से केवल एक ईंट है तो दो ईंट, इस साइड से कितना दो ईंट हो गया बी और एक ये चार, और ऊपर से ये वाली ईंट भी देखिए इसे टच कर रहा है, ठीक है। ये जैसे इस तरह से नीचे यहाँ तक लंबी इतनी है तो इस तरह से इसे टच कर रहा। तो एक चीज़ आपको ये भी समझना होगी जितने ईंट है सबकी लंबाई चौड़ाई सभी की समान होगी यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम और प्रैक्टिस करते हैं, पाँच छः क्वेश्चन प्रैक्टिस करके आपको चीज़ें और अच्छे से समझ में आएगी, तो थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा, ये आपके परसेप्शन के ऊपर है, इसमें और कुछ भी नहीं है ज़्यादा, कितना आप डीपली चीज़ों को सोच सकते हैं, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिस करते हैं बिग टेस्ट के ऊपर पाँच छः क्वेश्चन, और कमेंट कीजिएगा अगर कोई भी डाउट है तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।